अभी आपको हम चंडीगढ़ लिए चलते हैं, जहां मुख्यमंत्री मनोहर लाल हरियाणा की आईएएस अधिकारी धीरा खंडेलवाल की एक पुस्तक का विमोचन कर रहे हैं।
इसमें साहित्य का अपना बड़ा योगदान होता है। तो जितना भी उच्च कोटि का ये साहित्य है, इसको लिखने वाले लोग हैं, इनका सबका मैं बहुत ही एक प्रकार से आ, मैंने आभार प्रकट करना चाहूँगा कि अपनी रचनाओं के माध्यम से एक बहुत बड़ी यानी एक तपस्या कर रहे हैं और इस तपस्या के यानी परिणाम स्वरूप हमको जो प्रेरणा मिलती है, उस प्रेरणा से इस सनातन सत्य को आगे यानी मानवीय मूल्यों के रूप में बढ़ाने के लिए इनका अपना एक योगदान है। इसी प्रकार से बहुत सरल शब्दों में भी और कठिन शब्दों में भी इनकी कविताओं की रचनाएं जो मैंने देखी हैं बहुत सरल भी हैं। हमारे मुख्य सचिव जी ने जो कविता पढ़ी है सरल शब्दों में भाव देने वाली है, लेकिन बड़े-बड़े कठिन शब्द भी गुरमीत, प्रोफेसर गुरमीत जी ने जो बताया कि कई बार तो विद्वता अपनी जो है उसके अंदर डालने की कोशिश करते हैं, सामने वाले को समझ आए कि ना आए, लेकिन वो दोनों तरफ से इन्होंने जो अपनी कविताएं लिखी हैं, वो जो इनकी चार कविता संग्रह हैं उसमें सब में मिलती हैं, चाहे उसमें मुखर मौन हो, चाहे सांझ सकारे हो, ख्यालों के खलियान हो, अंतर आकाश हो, और जो दो हाइकू मैंने बताए, तारों की तरफ तारों की तरफ व मन मुकुर, ये छह पुस्तकें सब में ही सब पढ़ने लायक हैं। तो आप जरूर अपना अपनी व्यस्तताओं में से समय निकाल करके जरूर पढ़ना चाहिए। एक महिला के नाते से इस प्रकार के काम करने की एक विशेष अपनी यानी भूमिका इन्होंने जो की है, क्योंकि महिलाएं जैसे ठीक है प्रशासनिक अधिकारी के नाते इनको ऑफिस का काम भी करना पड़ता है, घर को भी संभालना पड़ता है। जैसे कहा जाता ना कि किसी एक सफल पुरुष के पीछे किसी ना किसी महिला का हाथ होता है, लेकिन यहां यह कहा जा सकता है कि इनकी सफलता के पीछे खंडेलवाल जी का भी हाथ है। तो इसलिए खंडेलवाल जी को भी कुछ श्रेय जाता है इसमें, इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद है। कुल मिलाकर हमें अपनी जो कविता है उसको हर व्यक्ति को इसके अंदर आनंद लेना चाहिए और उस ओर आगे बढ़ना भी चाहिए। शब्द समझ में आए ना आए, भाव जरूर समझने चाहिए और भाव यदि ध्यान में रहे तो उसका एक आनंद रहता है। मैं एक कविता को याद करता हूं, सन उन्नीस सौ बयासी या तिरासी में कविता मैंने सुनी थी। बहुत प्रारंभ काल में कविताओं में आनंद और प्रकार का होता था, भाव भी होता था। तो उस समय की कविता मुझे कविता तो याद नहीं है, भाव याद है। तो आज बैठे बैठे उन भावों के आधार के ऊपर मैंने दो तीन पहरे यहीं बैठे बैठे लिखे हैं, तो मैं आपको सुना करके और शायद उसमें कहीं तुकबंदी ठीक हो जाए तो वो उस वीर रस की तो नहीं है जो चंद्र त्रिखा जी कह रहे थे, लेकिन उसके भाव जो हैं, शीर्षक उस कविता का था, मैं व्यस्त हूं। और ये सामान्यतः हर व्यक्ति के जीवन में व्यस्तता के नाते से वो कई बार सोचता है मैं बहुत व्यस्त हूं। तो उसके दो तीन पहरे जो बैठे बैठे मैंने लिखे हैं कि सुबह सुबह उठ चाय के प्याले पर, सुबह सुबह उठ चाय के प्याले पर, मेज पर देखता हूं बहुत से अखबार, बहुत से अखबार, सुर्खियां घूर लेता हूं, पढ़ पाता नहीं क्योंकि मैं व्यस्त हूं। डाकिया डाक लाता, डाकिया डाक ला, लाता, प्रेषक कौन है देख लेता हूं। डाकिया डाक लाता, प्रेषक कौन है देख लेता हूं। किसी पत्र पर रंग है तो किसी का कोना फटा है। पहले क्या होता था, रंग वाला है तो इसका मतलब बधाई का पत्र है, कोना फटा है तो मतलब अफसोस का पत्र है, कोई ना कोई अनहोनी हो गई है। किसी पत्र पर रंग है तो किसी का कोना फटा है, अनुमान लग जाता है किस भाव का पत्र होगा। अंबार लगा है पत्रों का, परंतु उत्तर दे पाता नहीं क्योंकि मैं, परंतु परंतु कभी थोड़ा समय पा, देख लूं अपने आप को आईने में, देख लूं अपने आप को आईने में, तब सच आता सामने कि नहीं मैं व्यस्त नहीं हूं, नहीं मैं व्यस्त नहीं हूं, मैं तो अस्त व्यस्त हूं, अस्त व्यस्त हूं। तो मित्रों, इस साहित्य सृजन की जो, जो परंपरा है, इसको हम हरियाणा सरकार में भी काफी आगे बढ़ा रहे हैं। हमने साहित्य को आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि ये हरियाणा जो है साहित्य लोक संस्कृति की ही भूमि है। यहाँ पर सरस्वती नदी, उसके किनारे पर कहते हैं वेदों का की रचना हुई, और वेदों के बाद लगातार साहित्यकार यहाँ अपनी अपनी भूमिका में इस प्रदेश का, इस इलाके का नाम सब बढ़ाते रहे हैं। उसको आगे बढ़ाने के लिए जो विख्यात साहित्यकार हैं इनको प्रोत्साहन मिले, तो हरियाणा में हमने अलग-अलग अकादमीज बनाई हैं। छह अकादमीज बनी हुई हैं और छह अकादमीज ने साहित्यकारों को अपनी अपनी दृष्टि से, चाहे वो पंजाबी साहित्य हो, चाहे वो उर्दू साहित्य हो, संस्कृत हो, अन्य भाषाओं के नाते से भी, तो इस अकादमियों का अपना अपना रोल है। इनको और हम प्रमोट करना चाहते हैं। इसमें बहुत से पुरस्कार साहित्यकारों को दिए जाते हैं अपनी अपनी रचना के हिसाब से।